असलाम अलेकुम फ्रेंट्स कैसे हैं आप सब विमिद करते हैं कि सभी अपने अपने घरों में खेरियस से होने आज मैं आप लोग के साथ फिर से एक बहुत ही खुबसूरत सा और दो कलर का डिजैन सेयर कर रही हूं आप इसे किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं बेबी क के अपनी खुआ ही जगर हो तो चलिए इसको हम बनाना इस्टार्ट करते हैं इसे हम किस तरह से बनाएंगे यह देखे फिर्ट छेचे फंदा के हिसाब से हमने इसमें 21 फंदा डाला हुआ है यानि कि 18 फंदा डिजाइन का और 3 फंदा इस्ट्रा में तो चलिए आगे हम बन कि बिस्मिल्लाहिता मनी रहीं हम पहले दो सलाई प्लेन बना रहे हैं सीधा के तरफ सीधा और उल्टा के तरफ उल्टा आप जब भी ही प्रोजेक्ट बनाएं पहले बॉर्डर बना लें उसके बाद यह डिजाइन डालें वेर्ण्स میरे बताने का तरीका है क queis अलगता है हमें कुमेंट में ज़रूर बताईएगा अगर आपको कुछ भी समझ में नहीं आ रहा होगा तो हमें कुमेंट में बताईएगा मैं फीर से बताने की कोशिस करूंगी तो सीधा हमने बना लिया है अब हम एक सलाई उल्टा बना ले रहें हैं बहुत ही आसान ये डियाइन है और बहुत ही यूनीक है आप एक बार इसे अपने किसी भी प्रोजेक्ट में डाल कर देखें किसी भी दो कलर में आपकी अपनी जो पसंद है कलर वो पसंद आप डाल सकते हैं बहुत ही खुबसूरत लगता है ये तो ये देखे हमने उल्टा सलाई भी तयार कर लिया है अब हम सीधा से डिजाइनी स्टार्ट करेंगे और डिजाइन स्टार्ट करने में हम दूसरी कलर का लगाएंगे ये देखे है इसमें पहला सलाई हम बुलू कलर से बना लेंगे फिर फंदा अपनी साइड करेंगे और एक दू तीन फंदा को इस तरह से स्लिप कर लेंगे और फंदा पीछे करके एक फंदा बुलू को बना लेंगे और उसको स्था बनाते फिर फंदा अपनी साइड करके एक दू तीन चार पांच पंदा स्लिप करेंगे फंदा पीछे कर लेंगे यह देखिए और एक फंदा सीधा बना लेंगे फिर से फिर फंदा अपनी साइड करके एक दो तीन चार पॉंच पॉंच फंदा सिलिप करेंगे फंदा पीछे करेंगे एक फंदा सीधा बना लेंगे फिर फंदा अपनी साइड करके एक दो तीन फंदा से लिप करेंगे फिर फंदा पीछे करके इसको हम सीधा बना लेंगे इस तरह से अब हम आ जाते हैं उल्टा स्लाई में तर्स वीडियो को इसकी बिल्कुल मत करिएगा आपको ये डिजाइन बहुत ही पसंद आने वाला है अब इस बुलू वाले कलर को हम इस तरह से स्लिप कर लेंगे और फिर फंदा पीछे करके तीन फंदा को फिर से हम स्लिप करेंगे ऐसे और इधर से हम फंदा लेकर इस एक फंदा को ऐसे करके बना लेंगे फिर फंदा पीछे करेंगे फिर हम पांच फंदा को स्लिप करेंग छेच्छे फंदा के हिसाब से ुद हें डाले एंट दाले आप तीन लिए इस्टरा में अरा वे इसूरी इस्टर्वाटकारशन के हम हम ने सुरुवात में किये है खर सक रहां अब आ जाते हैं हम सीधी सलाई में अब सीधी सलाई में हमें क्या करना है यह धियान से देखिया अब सीधी सलाई में फिर हम कलर चेंज कर देते हैं कलर चेंज करने में हम क्रीम लगा देंगे और बुलू को अभी रोक देंगे टोटल पंदा हम क्रीम कलर से बना ले रहे हैं आप किसी भी चीज में इस डिजाइन को डाल सकते हैं सॉल में, बेवी बलेंकेट में, जो भी आप बनाना चाहे हैं पोचू में, या फिर सकार्प में, टोपी में सभी में ये डिजाइन बहुत ही खूबसूरत लगता है तो आप इस डिजाइन को एक बड़ ट्राय जरूर करिएगा पूरा हमने क्रीम कलर से सीधा सीधा बना लिया है ये सलाइग, अब फिर हम आजाते हैं उल्टा साइड में उल्टा में भी हमें पूरा उल्टा उल्टा बना लेना है, अभी हमें कोई भी डिजाइन नहीं डालना है और डिजाइन को इसकीप मत करें, इसकीप करने से आपको डिजाइन समझ में नहीं आएगा इस तरह से दो सलाई प्लेन बन गया है, आप दियान दीचिएगा ये इस्टरावला फंदा हम बना ले रहे हैं, उसके बाद एक फंदा बनाएंगे और ये बुलू बला फंदा जो है, इसके इस तरह से हम बीच सेंटर से सलाई को अंदर करेंगे और उसके बाद हम ये फंदा बना लेंगे और इसी बीच से ऐसे करके निकाल लेंगे फिर अब यहाँ पर से हमें एक, दो, तीन, चार, और पॉंच पॉंच फंदा हमने बना लिया है, सौरी, चार फंदा हमें बनाना है अब ये धियान देना है, ये बुलू बला फंदा है उससे पहले दो फंदा हमें छोड़ करके, फिर ये बीच सेंटर वाला फंदा जो है इस तरह से हम ऐसे बना लेंगे इसे, ऐसे करके उसके बाद फिर हम एक, दो, तीन, चार और पंच पंच फंदा हमने बना लिया, फिर हम लेंगे इस तरह से ये देखिए, सलाई डालेंगे और ये फंदा को हम ऐसे करके लेंगे और इसे हम बना लेंगे फिर यहां पर एक, दो, तीन, और चार फंदा लेना है क्योंकि ये स्टार्टिंग है, अगर ये स्टार्टिंग नहीं रहता तो यहां पर पंच फंदा रहता आ जाते हैं हम उल्टा साइड में हम इसे उल्टा ही बनाएंगे डबल कलर में ये डिजैन आपको बहुत ही यूनीक है और बिलकुल ही नया डिजैन है तो इसको देख करके बनाएए और वीडियो पसंद आ जाए तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट जरूर कर दिचेगा और अगर वीडियो पर क्लिक कर दिये हैं तो एक बार फूल बच जरूर कर लिचेगा यह देखिए यह डिजैन इस तरह से अब दिखेगा अब इसके आगे हमें क्या करना है यह धियान दीचेगा इसे हम दो फंदा इसी तरह से स्लिप कर लेते हैं अब यहां पर हम यह वाला फंदा जो है इसमें हम बुलू फंदा डालेंगे और उसे बना लेंगे इसमें और उसके बाद फिर फंदा अपनी साइड करके हम एक दो तीन चार फंदा को हमने स्लिप कर लिया फंदा पीछे करेंगे और एक फंदा बना लेंगे फिर फंदा अपनी साइड करके एक दो तीन चार पहुंच फंदा स्लिप कर लिये फिर फंदा पीछे करके एक फंदा बुलू कलर का बना लेंगे फिर फंदा अपनी साइड करके एक, दो, तीन, चार फिर फंदा पीछे करेंगे, एक फंदा बना लेंगे और ये दो फंदा को हमें सिलिप भी रखना है अब फिर हम उल्टा में दिखा दे रहें आपको अब उल्टा में फिर से हम इसे स्लिप कर लेंगे और फंदा हम पीछे करके इसको भी स्लिप की कर लेंगे और इस तरह से ये चार फंदा को फिर से स्लिप करेंगे और ऐसे करके इसे हम उल्टा बना लेंगे फिर फंदा पीछे करेंगे 1, 2, 3, 4, 5 फिर से सिलिप कर लिए और इस तरह से उल्टा बना लेंगे फिर फंदा पीछे करके चार फंदा को हमें सिलिप कर लेना है और एक फंदा उल्टा बना लेना है अब ये दोनों फंदा को भी फिर से सिलिप कर लेंगे अब आजाते हैं सीधी सलाई में सीधी सलाई में हमें पूरा प्लेन क्रीम कलर से बना लेना है बूलू को भी अब क्रीम बना ले रहे हैं यह देखिए अब हम उल्टा बना ले रहे हैं उल्टा में टोटल फंदा को उल्टा बनाएंगे आजाते हैं हम सीधी सलाई में सीधी सलाई में हम फिर इस तरह से एक दो तीन और यह रहा चार चार फंदा बनाने के बाद हम इस फंदा को इस तरह से फिर से हम दोबारा बनाएंगे अब यहां पर से एक दो तीन चार अब यह पाँच मां फंदा फिर से बनेगा इस बीच सेंटर से ऐसे करके ये डीजाइन आपको पसंद आया होगा तो मेरे चैनल को सबस्क्राइब जरूर कर दीचेगा और वीडियो को देखकर के लाइक कर दीचेगा तो मिलते हैं हम आपको फिर से एक यूनीक सी डीजाइन ले करके तब तक के लिए दीचिएगा हमें इजाजत मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए खुदा हाफिज